Hello friends, मैं डॉक्टर V.K welcome करता हूं आप लोगों का हमारे Homeopathic Materia medica series में। फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Ammonium carb. तो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ये रेमेडी सुनी होगी, बहुत ज़्यादा यूज़ भी की होगी अगर आप एक प्रैक्टिशनर हैं। बट आज हम इसके बहुत ही डिफरेंट पॉइंट्स को जानेंगे और आपको इतनी ईजी तरीके से आज मैं ये रेमेडी समझाने वाला हूँ फ्रेंड्स कि आपको अब Materia medica खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपको ये रेमेडी आज बिल्कुल क्लियर होने वाली है। तो सबसे पहले हम इसके की यूजेस की बात करेंगे, उसके बाद हम इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर चलेंगे फ्रेंड्स। उसमें हम इसके की सिम्टम्स को समझेंगे, मेंटल लेवल्स को समझेंगे, फिजिकल स्टेट को समझेंगे कि फिजिकली पेशेंट को क्या-क्या समस्याएं आती हैं, और फिर स्टेप बाय स्टेप हम इनके अलग-अलग लेवल्स को डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स और उसकी मोडेलिटीज़ को समझेंगे कि सबसे ज़्यादा एग्रेवेशन कब होता है पेशेंट को और एमेलियोरेशन कब होता है, यानी कि आराम कब मिलता है। तो चलिए फटाफट इसके की यूजेस पर चलते हैं फ्रेंड्स। की यूज में जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सबसे पहला पॉइंट है फटीग, यानी कि थकावट। तो पूरे Ammonium carb में आपको फ्रेंड्स मेंटली भी एज वेल एज फिजिकली भी दो चीजें तो देखने को ही मिलेंगी फ्रेंड्स, वो है स्लगिशनेस एंड फटीग। तो बहुत ही सुस्त रहेगा क्योंकि उसका सर्कुलेशन ही बहुत ज्यादा सुस्त रहता है और फटीग बहुत जल्दी ये पेशेंट थक जाएगा फ्रेंड्स। सेकंड पॉइंट में बात की गई है पुअर सर्कुलेशन। जैसे कि मैंने आपको बताया इसके ब्लड का सर्कुलेशन भी पुअर रहेगा फ्रेंड्स और इसके जो डेली एक्टिविटीज हैं उसमें भी एक पुअर परफॉर्मेंस रहेगा, यानी कि इसकी बॉडी में ही पूरा एक सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा पुअर रहता है, उसके कारण इसका जो परफॉर्मेंस है वो भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है फ्रेंड्स। थर्ड पॉइंट में बात की गई है रेस्पिरेटरी इलनेस। तो फ्रेंड्स ब्रोंकाइटिस और बहुत ज़्यादा बलगम बनता है और बलगम भी कैसा रैटलिंग साउंड, यानी कि उसमें क्या होता है कि पूरी आपकी लंग्स में बलगम ही बलगम भर जाए, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है फ्रेंड्स। जब हम इसके रेमेडी प्रोफाइल पर चलेंगे तब हम इस पॉइंट को और ज़्यादा डीपली डिस्कस करेंगे। फोर्थ पॉइंट में बात की गई है फ्रेंड्स स्कारलेट फीवर। तो स्कारलेट फीवर होता क्या है फ्रेंड्स, ये एक बैक्टीरियल या फिर आप कह सकते हैं कि एक वायरल फीवर है जो हमारी पूरी बॉडी में रैशेस पैदा कर देता है और उसके साथ साथ ये हमारे गले पर भी अफेक्ट डालता है फ्रेंड्स। इसमें आपको सोर थ्रोट मिलेगा और उसके साथ साथ बहुत हाई फीवर रहेगा और उसके साथ साथ पूरे रेड स्पॉट्स रहेंगे पूरी स्किन पर, और सबसे ज्यादा ये बच्चों में देखा जाता है फ्रेंड्स, आपके सामने ही या फिर आपके आस पड़ोस में भी ऐसा केस देखने को मिलेगा। आप लास्ट पॉइंट में बात की गई है स्किन कंडीशन। तो बहुत सारी स्किन कंडीशंस में ये रेमेडी काम आती है फ्रेंड्स। अर्टिकेरिया, पिंपल्स, बॉयल्स, तो बहुत सारी स्किन कंडीशंस में ये रेमेडी काम आती है, उसको हम रेमेडी प्रोफाइल में अच्छे से डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए इसके रेमेडी प्रोफाइल पर चलते हैं और जानते हैं सबसे पहले इसके की सिम्टम्स क्या हैं। तो फ्रेंड्स ये आ गए हैं हम Ammonium carb के मेन पेज पर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसके की सिम्टम्स को पढ़ लेते हैं, यानी कि इसका मतलब क्या है की सिम्टम्स का फ्रेंड्स, कि ये सिम्टम्स तो पेशेंट में रहेंगे ही रहेंगे। अगर आप ये सिम्टम्स नहीं पाए जा रहे हैं तो आप गलत डायरेक्शन में हैं, आपकी केस टेकिंग एक सही डायरेक्शन में नहीं है फ्रेंड्स। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट है मेंटल स्लगिशनेस, जैसे कि मैंने आपको की यूजेस में बताया था फ्रेंड्स कि इसके मेंटल लेवल पर भी as well as physical level पर भी आपको स्लगिशनेस देखने को मिलेगी और बहुत ज़्यादा फटीग देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स इसके की सिम्टम्स में भी यही बात डिस्कस की गई है कि मेंटली स्लगिशनेस, तो ये बहुत ज़्यादा सुस्त रहने वाला है फ्रेंड्स। बट ये जो पॉइंट इन्होंने बताया है ये पूरी तरीके से क्लियर नहीं है, एक्चुअली इसकी स्टोरी ही अलग है। इसके अंदर यानी कि इसके ब्रेन के अंदर हमेशा दो फेज चलते रहते हैं फ्रेंड्स। एक फेज जो सबसे पहला फेज आपको मिलेगा कि पेशेंट बताएगा कि उसकी जो लाइफ है वो बहुत ही ज़्यादा यानी कि एक आशावादी बंदा है जिसका मोटो यही है कि मुझे इज्जत बनानी है, यानी कि एक ऑरा क्रिएट करना है, एक औहदा मुझे स्टेबल करना है, यानी कि अपनी लाइफ में एक स्टेबिलिटी लानी है जिसमें एक इज्जत हो, एक, एक आशावादी जिंदगी हो, यानी कि कोई भी मेरे ऊपर उंगली ना उठा सके। ये उसका एम रहता है पूरी लाइफ का। बट ये फेज स्टार्टिंग में मिलेगा फ्रेंड्स। बट जब ये फेज कंप्लीट नहीं हो पाता है तो कहीं ना कहीं उसके दिमाग में एक डिप्रेशन पैदा होता है, एक खलबली पैदा हो जाती है कि मैं इतना आशावादी हूँ तब भी मेरे साथ नेगेटिव हो रहा है, यानी कि दूसरे बंदे मुझसे बहुत आगे जा रहे हैं और मैं इतनी जल्दी अचीवमेंट नहीं पा पा रहा हूँ। तो वो चीज़ उसको दिमाग में बार बार हिट करती है फ्रेंड्स, और उसके कारण उसको डिप्रेशन आ जाता है और उस डिप्रेशन के कारण उसका पूरा मेंटल लेवल बदल जाता है फ्रेंड्स। वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहने लग जाता है, बहुत तेजी उसके दिमाग में आ जाती है और फिर वो चाहता है कि अब मैं दूसरा रूप धारण करूंगा, यानी कि फिर वो तानाशाही रूप में आ जाता है कि या तो अभी कर दो या फिर सब तहस नहस कर दूंगा मैं, ऐसे इस प्रकार से उसका लेवल आ जाता है। तो फ्रेंड्स अमोनियम कार्ब एक बहुत ही डीप रेमेडी है, आपको बहुत ध्यान से इसको सुनना पड़ेगा तभी आपको ये क्लियर होने वाली है। चलिए की सिम्टम्स को थोड़ा सा पहले से डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम रेमेडी प्रोफाइल पढ़ेंगे तो बिल्कुल क्लियर आपको आज ये होने वाली है। सेकंड पॉइंट में इसमें बात की गई है फटीग की, जैसे मैंने आपको बताया फ्रेंड्स दो चीजें रहने ही रहने वाली है, मेंटल स्लगिशनेस और फटीग, इसके पूरी उसमें रहेगी, थीम है पूरी इसकी। थर्ड पॉइंट में भी यही बात की गई है दोस्तों कि फेंटिंग एंड वीकनेस, ये बहुत जल्दी फेंट हो जाता है पेशेंट और इसमें बहुत ज़्यादा कमजोरी रहेगी फ्रेंड्स। बट ये सब बाद की स्टेज में आएगा। पहली स्टेज यानी कि जब आप उससे केस टेकिंग करेंगे, उसकी हिस्ट्री को लेंगे तो वो बताएगा कि पहले मैं बहुत ही एक आशावादी था, यानी कि मेरा एक लाइफ का रूटीन था, एक शेड्यूल था मेरा, मैं उसी पे रहना चाहता था, एक अच्छी लाइफ यानी कि सच्चा बंदा जो कभी लेट नहीं पहुंचता है, जो रूटीन से सब काम करता है, एकदम परफेक्ट सब काम करता है, ऐसा बंदा वो था फ्रेंड्स। बट जैसे ही उसको डीमोटिवेशन हुआ, यानी कि उसकी जो इच्छाएं हैं वो पूरी नहीं हुई, उसको लगा कि दुनिया में से बहुत आगे जा रही है और मैं कहीं ना कहीं पीछे हटता जा रहा हूँ, तब उसके बाद ये सब कंडीशन उसके में पैदा होती हैं फ्रेंड्स। फोर्थ पॉइंट में बात की गई है ब्रेथलेसनेस। तो फ्रेंड्स इसका सांस फूल जाता है और वो किस कारण, क्योंकि इसकी छाती में बलगम जम जाता है फ्रेंड्स और इसकी चेस्ट में बहुत ही भारीपन रहता है और उससे ही इसके सांस फूलने लगते हैं, इसके अंदर ब्रेथलेसनेस आने लगती है। उसके बाद के जो पॉइंट है फ्रेंड्स उसमें भी यही बात डिस्कस की गई है कि sense of compression in the chest. तो इसकी पूरी चेस्ट में ऐसा लगेगा कि कंप्रेशन सा हो रहा है, यानी कि खिंचाव हो रहा है मेरी छाती पे, बहुत ज़्यादा भार रखा है, ऐसे पेशेंट आप लोगों को बताएगा। लास्ट पॉइंट में भी बात की गई है फ्रेंड्स कि person feel worse for cold and damp. तो इसका सबसे बड़ी मॉडलिटीज़ हैं फ्रेंड्स, मॉडलिटीज़ में जो सबसे बड़ा एग्रावेशन है वो यही है कि ठंड से और बारिश वाले मौसम से इसको बहुत ज़्यादा एग्रावेशन होगा। तो ये तो थे फ्रेंड्स इसके की सिम्टम। अब हम इसकी रेमेडी प्रोफाइल को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे फ्रेंड्स, आराम से डिस्कस करते हुए पढ़ेंगे ताकि आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो स्टार्ट करते हैं friends. This remedy is best suited to people who polarised between a fast excitable idealistic state. एक स्टेज तो ये हो गई फ्रेंड्स इसकी, कैसी, बहुत ही ज़्यादा फास्ट है, एक्साइटेबल है और आइडलिस्टिक स्टेट है, यानी कि वो हर चीज़ परफेक्ट तेजी से करने वाला है, एक आइडल बंदा है। And one that is absent minded, confuse and chaotic. और दूसरी स्टेज में क्या पाया गया है, वो कहीं ना कहीं एब्सेंट माइंडेड रहने लगता है, यानी कि एब्सेंट माइंडेड का मतलब ये है कि फ्रेंड्स कि आप बैठे कहीं और हैं और आप सोच कहीं और रहे हैं, तो ऐसे कहीं ख्यालों में खो जाना उसी को एब्सेंट माइंडेड स्टेट कहते हैं। और उसके साथ साथ वो कंफ्यूज रहने लगा है और उसके थॉट्स केओटिक थॉट उसको आने लगे हैं। तो दो उसको स्टेट हमेशा रहेंगी फ्रेंड्स। पहली स्टेट कब रहेगी और सेकंड स्टेट कब रहेगी उसके बारे में हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट लाइन में बात की गई है, their initial idealism may lead to be misjudge their own abilities, resulting in disappointment, resentment और a feeling that they will never succeed. तो फ्रेंड जो उसका इनिशियल आइडियलिज्म था, यानी कि जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जो उसका उसका रूटीन था, उसका परफेक्शन था, उसका एक औहदा बनाना चाहता था अपना वो लाइफ में, जब वो मेंटेन नहीं हो पाता है किसी ना किसी कारणवश, तो उसके अंदर एक डिप्रेशन पैदा होता है। और फ्रेंड्स वो डिसअपॉइंटमेंट, वो डिप्रेशन उसको कैसा बना देगा, फिर उसे अपनी ही एबिलिटीज़ पे डाउट होने लगेगा, यानी कि वो अपनी ही एबिलिटीज़ को मिसजज करने लगेगा कि उसे लगेगा कि मेरे से तो ये काम अब हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि पहले नहीं हुआ तो अब क्या होगा। तो इस प्रकार से वो अपनी ही एबिलिटीज़ जो उसकी, उसके अंदर परफेक्शन था, जो काम को लेकर रूटीन था, उसको ही अब वो मिसजज करने लगा है। उसी कारण से उसको बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट, रिजेंटमेंट यानी कि उदासी, उसके अंदर बहुत ही निराशा आ गई है फ्रेंड्स, और उसे ऐसा लगता है कि मैं अब कभी सक्सेस हो ही नहीं पाऊंगा। तो उसका जो पूरा जीवन का मोटो है फ्रेंड्स, वो पूरा मोटो ही बदल जाता है, यानी कि उसको बहुत ज़्यादा निराशा आ जा-, आ जाती है। अब आप सोच के देखिए कि आपका जो लाइफ का एम है, यानी कि आपका जो पैशन है, वो पूरा एम ही अगर बदल जाए तो पूरा जीवन निराश हो जाएगा। तो ऐसा ही कंडीशन हमें अमोनियम कार्ब के पेशेंट में देखने को मिलता है फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं। These people typically search for values and belief as a means of establish a structure and overview for their life. तो ऐसे बंदे सर्च क्या करते हैं कि पूरी लाइफ वो इसी चीज़ में गुजार देते हैं कि मुझे अपनी लाइफ में एक वैल्यू क्रिएट करनी है और सच्चाई के रास्ते पर मुझे चलना है और एक औहदा खड़ा करना है, यानी कि मेरा नाम हो, मेरी इज्जत हो इस पूरे समाज में। तो इस चीज़ को वो बहुत मान के चलते हैं। आपके सामने बहुत सारे उदाहरण भी होंगे और ज़्यादातर बुजुर्ग ऐसे ही रहते हैं जो अपने समाज को, अपने औहदे को बना के रखना चाहते हैं, चाहे कोई भी स्टेज हो जाए, अगर वो मेंटेन नहीं रह पाता तो वो कहीं ना कहीं डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो ऐसा ही इस, इस पेशेंट के साथ भी देखने को मिलता है फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं। If this structure began to drop away perhaps due to stress और इलनेस, तो क्या बताया गया है, अगर ये स्ट्रक्चर ड्रॉप अवे हो जाए, यानी कि ये जो स्ट्रक्चर चल रहा है ये कहीं ना कहीं बिगड़ जाए। वो किस कारण? या तो कोई तनाव आया या फिर कोई बीमारी आई। आगे पढ़ते हैं फिर समझ आएगा। For example, they typically try to battle on exhausted and muddled. They are sensitive to other people and to any distress they may be experience, but are also inclined to be challenging and disobedient. अब हुआ क्या है फ्रेंड्स, कोई तनाव आया या कोई इलनेस आई तो उसके कारण उनका पूरा थॉट ही बदल गया, वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड रहने लगे हैं और मडल्ड, मडल्ड का मतलब है फ्रेंड्स चकराया हुआ, यानी कि अब उनको कुछ भी ढंग से समझ नहीं आता है, उनके माइंड में एक चक्रव्यूह सा घूमने लग गया है, यानी कि वो परेशान से रहने लग गए हैं। जैसे कि इसको सिंपली अगर हम एक्सप्लेन करें तो वो अब बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड रहने लग गया है पेशेंट, और वो दूसरे पीपल से भी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। They are sensitive to other people and are distress and to any distress they may experience but are also inclined to be challenging and disobedient. तो अगर कोई भी डिस्ट्रेस यानी कि उनके बीच में रुकावट आती है तो वो उससे बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती है, यानी कि अगर मान लीजिए किसी पड़ोसी ने उनको हल्का सा भी कुछ बोल दिया कि आपके पास तो ये चीज़ नहीं है, तो वो उन इतना ज़्यादा दिल पे ले लेंगे और उसको एक ऐसा मान लेंगे कि मुझे इस बंदे ने चैलेंज दे दिया है, और उस चैलेंज को फिर पाने के लिए वो किसी भी हद तक जाने लगता है। और फिर वो अंत में यही बात बताई गई है, they are also inclined to be challenging and disobedient. तो फिर वो किसी की भी नहीं सुनते कि इसने मुझे ये ऐसा कह कैसे दिया। तो आपको एक थीम समझ आ रही होगी फ्रेंड्स की जैसे कि एक गांव का बुजुर्ग है या फिर एक मुखिया है जो एक औहदा मेंटेन करना चाहता था, अपनी रिस्पेक्ट बनाना चाहता था सबके सामने, और ऐसा नहीं हो पाया। वो क्यों नहीं हो पाया? या तो कोई स्ट्रेस आई या फिर कोई इलनेस आई। तो ऐसा ना होने के कारण अब उसको ऐसा लगता है कि सारी दुनिया मेरे विरुद्ध आ गई है, यानी कि मेरे पर उंगली उठा रही है। तो इस चीज़ को लेकर वो ऐसे मानने लगा है कि ये मेरा, मेरे लिए एक चैलेंज बन गया है कि मुझे अपना नाम दोबारा से क्रिएट करना है, और उसी को लेके वो हताश हो जाता है, निराश हो जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान, कंफ्यूज रहने लगता है, और फिर वो किसी की नहीं सुनता, यानी कि ये चाहता है कि बस मैं फिर अब एक तानाशाही रूप में आ जाऊँ। उसी के बारे में आगे बताएंगे फ्रेंड्स कि बस अब मेरी ही चले, अब जो उसके मन में अंदर दबा हुआ था उसी को वो अब दूसरे रूप में बाहर लाना चाहता है। तो आगे पढ़ते हैं, they have a tendency to be forgetful, gloomy, weepy and bad temper, specially during cloudy weather. तो ये बहुत बड़ा सिम्टम है फ्रेंड्स कि क्लाउडी वेदर के अंदर उनका पूरा टेम्परेचर बदल जाएगा, यानी कि मेंटल लेवल जो है उनका पूरा का पूरा बदल जाता है, उनको बहुत ज़्यादा भूलने लगते हैं, उदास रहने लगते हैं, वीपी मूड हो जाता है और बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आने लग जाता है। तो ये कंडीशंस को ज़रूर याद रखिएगा Ammonium carb में कि क्लाउडी वेदर उनको एग्रावेट करता है उनके मेंटल लेवल को खासकर। तो फ्रेंड्स ये तो था उनका मेंटल लेवल का केस की आप समझ गए होंगे कि क्या सिचुएशन Ammonium carb के पेशेंट के अंदर रहती है।
अब हम इसके फिजिकल लेवल की बात करते हैं। Physical symptom typically treat with ammonium carb include severe fatigue, skin eruption, chesty respiratory condition such as bronchitis and problem generated by sluggish circulation. It may also be used for scarlet fever. तो ये सब फिजिकल कंडीशन हम इसके की यूजेस में भी पढ़ चुके हैं फ्रेंड्स की थकावट के लिए काम आती है, स्किन कंडीशन, चेस्ट की कंडीशन, इरप्शंस के लिए काम आती है, ब्रोंकाइटिस के लिए काम आती है, और अगर आपका सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा स्लगिश है, सुस्त हो गया है, उसके लिए भी काम आती है, और स्कारलेट फीवर के लिए रेमेडी बहुत ज़्यादा काम आती है। तो फ्रेंड्स अब अलग अलग सिम्टम्स को इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। इन सब कंडीशंस के अंदर क्या क्या सिम्टम्स रहते हैं उसको हम लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम फटीग की बात करते हैं। तो फटीग में क्या सिम्टम्स रहेंगे उसको जानते हैं। Extreme fatigue possibly with great weakness, fainting, irritability and depression. तो बहुत ज़्यादा फटीग यानी कि बहुत जल्दी थक जाएगा, बहुत ज़्यादा थका थका सा महसूस करेगा, बहुत जल्दी फेंट हो जाएगा, यानी कि थोड़ा सा काम करते ही उसको ऐसा लगेगा कि बस मैं लेट जाऊं, मेरे बस का नहीं है। उसके साथ साथ अब उससे वो काम नहीं हो पा रहा है तो उसके अंदर एक इरिटेबिलिटी आएगी और डिप्रेशन आ जाएगा, क्योंकि अब वो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग बन गया है। उसे लगता है कि मैं मुझे जो टास्क मिला है वो जो पूरा करना ही करना है, क्यों? क्योंकि मेरा अब जो ओहदा है वो वापस आ जाए किसी तरीके से, लोग बाग मेरी इज्जत करने लगे, तो इसलिए वो किसी भी हद तक जाने को तैयार हो जाता है फ्रेंड्स, और उसे करने के लिए वो ज़्यादा ही एफर्ट लगाता है तो बहुत जल्दी थकने लग जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, डिप्रेशन में आ जाता है। Their temperament typically changes from idealistic and positive to gloomy, psychotic, confused, absent minded and hysterical. ये बात हम सबसे पहले ही कर चुके हैं रेमेडी प्रोफाइल में फ्रेंड्स, कि जो उनका मेन टेम्परामेंट था यानी कि जो मेंटल लेवल था वो पहले कैसा था और बाद में कैसा हो जाता है। पहले था आइडियलिस्टिक पॉजिटिव और अब कैसा हो गया है, gloomy, psychotic, confused, absent minded और हाइस्टेरिकल। तो वो बिल्कुल ही बदल गया है, बिल्कुल अपोजिट हो गया है। और ऐसा हुआ क्यों? या तो कोई तनाव आया है फ्रेंड्स या फिर कोई इलनेस आई है, उसके कारण ऐसा हो जाता है। तो हमें क्लिनिकल प्रैक्टिस में क्या देखने को मिलेगा? दोनों केस देखने को मिल सकते हैं फ्रेंड्स। ये किसी स्ट्रेस के कारण भी हो सकता है, बट ज़्यादातर हमें इलनेस के कारण ऐसा देखने को मिलेगा कि कोई बीमारी आई, उससे पहले पेशेंट बहुत अच्छा था, आशावादी था, रूटीन में रहता था, बट जैसे ही वो बीमारी आई वो बिल्कुल उसका अपोजिट हो गया है। तो ऐसा हमें किसी फिजिकल सिम्टम के बिगड़ने के कारण ऐसा हमें मिलेगा फ्रेंड्स। तो वहीं पर आप समझ जाइएगा कि ये Ammonium carb का केस है। चलिए फटीग को पूरा तक ख़त्म कर देते हैं, फिर थोड़ा समझते हैं। An overwhelming sensation that thing cannot go like this, they may felt with initial zest and spark giving way to scattered and exhaust feeling. अब उसके अंदर एक ओवरवेलिंग सेंसेशन आती है फ्रेंड्स। ओवरवेलिंग सेंसेशन का मतलब क्या है कि जो जैसा चल रहा है वैसा नहीं मैं चलने दूंगा, मैं बदल के रहूँगा, यानी कि मैं अपनी पिछली वाली स्थिति को वापस ला के रहूँगा। तो उसी जद्दोजहद में वो लगा रहता है फ्रेंड्स। और अब वो किस वे में करता है उसको कि सब कुछ तहस नहस कर दूंगा, यानी कि इस लाइन को मैं दोबारा पढ़ता हूँ, आप लोग क्लियर हो जाएगा। An overwhelming sensation that things can not go like this may be felt within initial zest and sparkle giving way to scattered and exhausted feeling. तो अब वो ये जो सेंसेशन उसके अंदर आई है, इसको दूर करने के लिए वो ऐसा चाहता है कि मैं हर चीज़ को तहस नहस कर दूँ, तबाह कर दूँ, और उसी जद्दोजहद में वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड फील करता है friend. Ultimately this symptom may lead may lead to the feeling of depression and nervous exhaustion. तो अंत में क्या होता है फ्रेंड्स, वो जो चाहता है वो हो नहीं पाता है और उसके कारण वो एक डिप्रेशन में चला जाता है और पूरा उसका जो है नर्वस एग्जॉशन हो जाता है, यानी कि उसकी नसें तक वीक पड़ जाती हैं, उसके अंदर इतनी क्षमता ही नहीं बचती फिजिकल लेवल पर भी as well as mental level पर भी कि वो कुछ काम अब कर पाए। तो ये है पूरी कहानी, यानी कि फटीक में भी उसका यानी कि माइंड लेवल ही चमक रहा है फ्रेंड्स कि ये थकावट आई कहाँ से, ये थकावट उसके मेंटल लेवल से आई है फ्रेंड्स। अब इसकी मोडालिटीज़ को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि फटीक के कंडीशन के अंदर कब ज़्यादा आराम मिलेगा और कब सिम्टम्स और ज़्यादा एग्रीवेट होंगे। तो सिम्टम बेटर होते हैं for warm and dry surrounding. अगर थोड़ी सी गर्मी वाला माहौल है तो अच्छा लगता है, और ड्राई सराउंडिंग यानी कि सूखी हवाएं चल रही हैं तो उसको बेटर लगता है। फॉर रेजिंग दी फीट, ये बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेंड सिम्टम्स हैं कि पैरों को वो थोड़ा सा उठा के रखना चाहता है, यानी कि अगर वो कुर्सी पे भी बैठा है तो उसे फ्रंट में ऐसी चीज़ चाहिए जिस पे वो पैर रख सके, सपोर्ट चाहिए, और लेटे हुए भी उसे नीचे तकिया लगाकर थोड़ा सा आराम मिलेगा, यानी कि पैरों को वो थोड़ा उठा कर रखना चाहता है, उससे उसे अच्छा फील होगा। एग्रावेशन कब होगा? क्लाउडी वेदर में उसको एग्रावेशन होगा, कंटिन्यूस मूवमेंट से उसको एग्रावेशन होगा। मोडेलिटीज से भी साफ समझ आ रहा है फ्रेंड्स की क्लाउडी वेदर उसको एग्रावेट करते हैं, हमने ये इसकी की सिम्टम में भी पढ़ा है। कंटिन्यूस मूवमेंट से एग्रावेशन क्यों होगा? क्योंकि उसके अंदर इतनी क्षमता ही नहीं बची है कि वो अब लगातार कोई काम कर पाए, इसलिए उसको इस चीज़ से एग्रावेशन हो जाता है। चलिए इसके रेस्पिरेटरी इलनेस पर चलते हैं और जानते हैं कि इस कंडीशन में क्या सिम्टम रहने वाले हैं। A sensation of oppression in the chest with recurrent dry tickling rattling cough. छाती में एक भारीपन है फ्रेंड्स, वो किसके कारण है? उसको बहुत ज़्यादा ड्राई टिकलिंग रैटलिंग कफ है, यानी कि वो ड्राई इसलिए लगा क्योंकि वो बाहर नहीं आ रहा है, अंदर ही अंदर उसके लंग्स में बहुत ज़्यादा बलगम जम गई है फ्रेंड्स, उसको बहुत ज़्यादा रैटलिंग कफ रहती है। यानी कि जैसे ही हम रैटलिंग कफ का नाम सुनते हैं हमारे माइंड में एक रेमेडी स्ट्राइक करती है फ्रेंड्स, वो है एंटीम टाट, और अधिकतर डॉक्टर्स के माइंड में यही रेमेडी स्ट्राइक करती है फ्रेंड्स। तो ऐसा नहीं है कि एंटीम टाट ही हर रैटलिंग कफ की दवाई है। अगर आप केस टेकिंग अच्छे से करेंगे, हम उसके मेंटल लेवल को समझेंगे, फिजिकल लेवल को समझेंगे, तो हमें क्लियरली समझ आ रहा है कि एंटीम टाट तो ऐसा है ही नहीं जैसा Ammonium carb का पेशेंट है, उसका तो पूरा स्ट्रक्चर ही अलग है। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा आपको टिकलिंग रैटलिंग कफ मिलने वाली है। The cough may be persistent enough to cause retching specially at night and Severe enough to cause palpitation. अब कफ इतनी भयंकर है, इतनी ज़्यादा है कि उसको जी मिचलाने लगता है, यानी कि उबकाइयाँ आने लगेंगी खांसते खांसते, और खासकर कब है ये सब, रात के समय। और इतनी ज़्यादा खांसी होगी फ्रेंड्स कि वो खांसते खांसते घबराहट तक हो जाएगी, उसको पल्पिटेशंस तक हो जाएंगी, यानी कि उसकी धड़कन तक बढ़ जाएगी। The remedy is commonly use for bronchitis and other chest problem. तो ब्रोंकाइटिस के लिए रेमेडी बहुत ज़्यादा यूज आती है फ्रेंड्स। अगर आपने केस टेकिंग करके रेमेडी दे दी और वही उसकी रेमेडी हुई फ्रेंड्स, तो ये जादू की तरह काम करती है, आप बिलीव भी नहीं कर सकते, इतनी तेज़ी रेमेडी काम करती है। बहुत डीप एक्टिंग रेमेडी है फ्रेंड्स ये। चलिए रेस्पिरेटरी इलनेस की हम मोडालिटीज़ को समझ लेते हैं। सिम्टम बेटर कब हो रहे हैं? For warm dry surrounding, for pressure on the chest, for raising the feet. तो गर्म से, ड्राई सराउंडिंग से, सूखी हवा से उसको अच्छा लगता है। छाती पे अगर कोई प्रेशर, यानी कि वो बताएगा कि मैं अपनी छाती को मलता रहता हूँ और हाथ लगाता रहता हूँ, दबाता रहता हूँ, प्रेशर देता रहता हूँ, तो मुझे थोड़ा सा आराम मिलता है। फॉर रेजिंग दी फीट, ये सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम है फ्रेंड्स। पैरों को थोड़ा सा ऊपर रख के बैठेगा या लेटेगा तो उसको हमेशा आराम मिलेगा। ये इसकी पूरी मोडालिटीज़ में आपको मिलने वाला है। अब वर्स कब होता है? क्लाउडी वेदर से एग्रावेशन होता है, कंटिन्यूस मूवमेंट से एग्रावेशन होता है फ्रेंड्स। चलिए पुअर सर्कुलेशन की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या सिम्टम्स इसके अंदर पाए जाते हैं। पुअर सर्कुलेशन में फ्रेंड्स इसकी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन अच्छी तरह हो ही नहीं पाता है, इसी कारण इसके अंदर इतना ज़्यादा फटीक है, इतनी ज़्यादा स्लगिशनेस है और इसलिए इसका सांस फूलता है, उसी को हम इसमें समझेंगे। Breathlessness, wheezing, palpitation and fatigue particularly following exertion. तो उसका सांस बहुत जल्दी फूल जाता है और उसके साथ साथ वीजिंग एंड पल्पिटेशन है एंड फटीक है पर्टिकुलरली फॉलोइंग एक्सर्शन। जैसे ही वो कुछ एक्सर्शन करेगा, यानी कि हल्का फुल्का भी वो काम करेगा या कुछ तेजी उसके बॉडी मूवमेंट में आएगी, तुरंत उसका सांस फूल जाएगा, घबराहट हो जाएगी और वो थक जाएगा फ्रेंड्स। ये पेशेंट आपको हंड्रेड परसेंट बताएगा आपको क्लिनिकल, आप जब आप केस टेकिंग करेंगे कि जैसे ही मैं थोड़ा सा भी काम करता हूँ मैं थक जाता हूँ। तो अगर आपको ऐसा पेशेंट बताए और उसको पैरों को ऊपर रखने से आराम मिले, फॉर रेजिंग दी फीट आराम मिले फ्रेंड्स, और उसके साथ साथ उसके मेंटल लेवल अमोनियम कार्ब जैसा हो फ्रेंड्स, तो आप अगर अच्छे से केस टेकिंग करके देंगे तो हंड्रेड परसेंट ये दवा काम करती है फ्रेंड्स। चलिए पूरा सर, पुअर सर्कुलेशन को एक बार कंप्लीट कर लेते हैं। Symptom are of accompanied by flushed puffy face and are typically due to insufficient circulation of blood by the heart. तो हमारी हार्ट में ही जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो इनसफिशिएंट है, ब्लड इतना ज़्यादा प्रॉपर वर्क ही नहीं कर पा रहा है, यानी कि जो हार्ट है वो इतना ज़्यादा अच्छी तरीके से काम नहीं कर पा रहा है कि हमारी पूरी बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट कर पाए। तो यहीं से उसको इतनी दिक्कतें पैदा हो रही हैं। तो जैसे ही वो एक्सर्शन करता है हमारी धड़कन बढ़ती है, जैसे ही हमारी धड़कन बढ़ती है तो उसको तुरंत सांस फूल जाएगा, वो तुरंत थक जाएगा और तुरंत पल्पिटेशन उसको आ जाएंगे। उसके साथ साथ क्या है, पफी फेस है, फ्लश्ड हो जाता है and are typically due to insufficient circulation of blood by the heart. चलिए मोडेलिटीज़ को समझ लेते हैं। सिम्टम बेटर कब होते हैं? गर्म से, ड्राई सराउंडिंग से, फॉर रेजिंग दी फीट। ये तीन चीज़ें दोस्तों अगर आपने दिमाग में रख ली, यानी कि मोडेलिटीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि मोडेलिटीज़ ही एक ऐसी चीज़ है जो हमें अदर रेमेडीज़ से थोड़ा सा डिफरेंट कर देती है एक, एक रेमेडी को, यानी कि बहुत सारे रेमेडीज़ को सेपरेट कर देती है सिर्फ उसकी मोडेलिटीज़ को अगर आप अच्छे से समझेंगे, क्योंकि इसकी मोडेलिटीज़ भी बिल्कुल यूनिक है फ्रेंड्स कि इसको ड्राई सराउंडिंग से, गर्म से उसको आराम मिल रहा है, और जैसे ही वो पैरों को ऊपर रखता है थोड़ा सा उसको बेटर महसूस होता है, और क्लाउडी वेदर और कंटिन्यूस मूवमेंट से उसको एग्रावेशन होता ही होता है फ्रेंड्स। चलिए अब इसके स्किन की कंडीशन पर चलते हैं कि स्किन में क्या सिम्टम पाए जाएंगे। तो skin eruption such as boils, pimple, red blotches that are often slow to clear, यानी कि जो भी उसके इरप्शंस हैं वो बहुत धीरे धीरे ठीक होते हैं, इतनी जल्दी ठीक नहीं होते, पेशेंट आपको बताएगा ये बात। Ammonium carb is used for rashes, urticaria, hives, erysipelas with violent itching. तो बहुत ज़्यादा उसको खुजली रहने वाली है, उसके साथ साथ अर्टिकेरिया रहने वाला है, हाइव्स रहने वाली है, रैशेज रहने वाली है, अर्सिप्लस। तो फ्रेंड्स इन सब में क्या होता है, धापड़ पड़ जाते हैं, जो सिंपल लैंग्वेज में वर्ड यूज़ होते हैं। अर्सिप्लस में क्या होता है फ्रेंड्स, पूरा रेड हो जाएगी स्किन, उस पर छोटे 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 इरप्शंस रहेंगे और उसमें रिंग वॉर्म जैसी कंडीशन आपको देखने में लगेगी, बट वो बिल्कुल चिपकी हुई स्किन से चिपकी हुई और रेडनेस रहेगी और बाउंड्री सी उसकी अलग ही बनी रहती है। तो ये अर्सिप्लस की कंडीशन है और उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा खुजली रहेगी। The skin is generally prone to allergic reaction and sensitive typically to water. There is often dislike of bathing और वॉशिंग। तो जैसे ही उसकी अगर इरप्शंस हैं, जैसे ही उस इरप्शंस पे पानी डलेगा फ्रेंड्स, तुरंत उसको एक बर्निंग जलन जैसी पैदा होगी और उसके साथ साथ खुजली उसकी और ज़्यादा दुगनी हो जाएगी। तो इसी कंडीशन के कारण पेशेंट नहाना भी पसंद नहीं करता है और धोना भी पसंद नहीं करता, यानी कि उसको कहाँ अगर हाथों पे भी एलर्जी है तो वो फ्रेंड्स हाथ भी धोना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि जैसे ही हाथ धोएगा तुरंत उसकी एलर्जी इचिंग दुगनी हो जाएगी और जलन उसके अंदर पैदा हो जाएगी। तो ये बहुत बड़ा पॉइंट है इसकी स्किन कंडीशन के अंदर। आगे बात की गई है the skin eruption are commonly considered indication for more serious internal problems. तो इसका जो स्किन इरप्शंस है वो हमें आगाह करता है, इंडिकेट करता है कि शरीर के अंदर बहुत सारी समस्याएं पैदा हो रही हैं या बहुत ज़्यादा सीरियस कंडीशन पैदा हो रही है friends. And are usually accompanied by flushed and puffy face due to weak circulation. तो जैसे ही, यानी कि मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ आपको, जैसे कि मान लीजिए स्किन कंडीशन का आपके पास पेशेंट आया है, तो उसके साथ साथ अगर उसका चेहरा बिल्कुल फ्लश्ड है, यानी कि बिल्कुल गिरा हुआ चेहरा है, लाल पड़ा है और भारी भारी सा चेहरा है, सूजा सूजा सा चेहरा है, और उसके साथ साथ उसको घबराहट है और ऐसे मेंटल सिम्टम्स पाए जाएंगे, तो फ्रेंड्स समझ लीजिएगा कि ये Ammonium carb का पेशेंट है। और मोडेलिटीज़ देखते ही तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि ये कन्फर्मली Ammonium carb का पेशेंट है, क्योंकि मोडेलिटीज़ आपको समझ आ गया होगा अब तक कि वार्म से, ड्राई सराउंडिंग से, और फॉर रेजिंग दी फीट, इन तीन चीज़ों से आराम मिलेगा ही मिलेगा। और इसकी स्किन की कंडीशन में प्रेशर ऑन दी स्किन पे भी आराम मिलेगा, यानी कि बहुत सारी ऐसी रेमेडीज़ हैं कि स्किन छूना भी नहीं चाहता फ्रेंड्स पेशेंट, बट इसमें क्या कंडीशन है कि अगर वो स्किन को दबाता रहेगा जहाँ से इरप्शंस है तो उसको थोड़ा बहुत आराम मिलेगा। एग्रावेशन कब होंगे? क्लाउडी वेदर से फॉर कंटिन्यूस मूवमेंट, यानी कि वो बताएगा कि जैसे ही मैं चलता फिरता हूँ मेरी खुजली और ज़्यादा बढ़ जाती है, और क्लाउडी वेदर में तो उसको एग्रावेशन होगा ही होगा फ्रेंड। सबसे लास्ट पॉइंट पे चलते हैं friends, scarlet fever. Scarlet fever होता क्या है, जैसे मैंने आपको बताया था छोटे छोटे रैशेज होते हैं, रेडनेस आ जाती है, उसके साथ साथ गले पे भी इफेक्ट करता है, गले में दुखन रहती है और रहती है और बहुत ज़्यादा हाई फीवर इसमें मिलेगा। यही कंडीशन इन्होंने इसमें बताई है। और rashes of tiny red spot spreading rapidly over the body from neck and the upper trunk, तो गर्दन से लेके अपर ट्रंक तक पूरे में फैल जाएंगे वो रेड टाइनी स्पॉट्स, और उसके साथ साथ गले में दुखन रहेगी, सर में दर्द रहेगा एंड फीवर रहेगा। मॉडलिटीज़ की बात करें, for pressure on the affected area, pressure से आराम मिल रहा है, और इसमें थोड़ी सी मॉडलिटीज़ बदली गई हैं friends. Lying on the abdomen और दी राइट साइड, यानी कि पेशेंट को बुखार के दौरान पेट के बल लेटने से या फिर राइट साइड लेटने से थोड़ा सा आराम मिलेगा। एग्रावेशन कब होगा? कोल्ड से, डैम्प से, और सुबह सुबह उसको एग्रावेशन होगा। तो फ्रेंड्स ये है एक ओवरव्यू Ammonium carb का। आशा करता हूँ आप लोगों को रेमेडी समझ आई होगी, कितनी डीप तक रेमेडी है उसकी डेप्थ समझ आई होगी फ्रेंड्स, और अलग अलग सिम्टम्स के अंदर इसकी क्या क्या कंडीशंस है वो भी समझ आई होगी फ्रेंड्स, और इसकी मॉडलिटीज़ भी आप लोगों को समझ आई होंगी। बट अगर आपको अब भी कोई भी डाउट है, यानी कि छोटे से छोटा भी डाउट है फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपकी क्वेरी को जरूर कंप्लीट किया जाएगा। एंड हमारी ये सीरीज़ आप लोगों को कैसी लग रही है फ्रेंड्स, इसके बारे में ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि हमारा मेन फोकस ही यही है फ्रेंड्स कि हम कि पेशेंट की लैंग्वेज को मैटीरिया मेडिका की लैंग्वेज से हम कैसे मिलाएं, उसी बात को हमें समझना है, क्योंकि पेशेंट की लैंग्वेज अलग रहती है, मैटीरिया मेडिका की लैंग्वेज हमेशा अलग अलग रहती है। तो अगर हम दोनों की चीज़ों को समझ गए तो हम एक परफेक्ट रेमेडी की तरफ पहुंच सकते हैं फ्रेंड्स। तो यही हमारा उद्देश्य है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। कल आपसे फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।